मित्रों, अध्यात्म के रास्ते पर कौन सी ऐसी समझ के कारण मुझे परमात्मा से मिलन हुआ, इस अनुभव को मैं शेयर करना चाहता हूँ। मेरे जीवन यात्रा में भी बहुत साल से मैं अध्यात्म के रास्ते पर था और समझने के लिए बहुत सारे गुरुओं को सुनता था और उनमें से जो भी हार्ट टचिंग ऐसे पॉइंट्स होते थे उस पर चिंतन मनन करता था, जैसे आप करते हैं। और कभी-कभी ऐसी ऐसी बात होती थी जो हृदय को छू लेती थी और कुछ रूपांतरण हो जाता था, मगर वो भी उतना गहरा और स्थायी नहीं होता था जैसे आपको होता है ना। कभी-कभी ऐसी बातें आपको बहुत प्रभावित कर देती है। कभी ऑब्जर्वर और ऑब्जर्व की बातें, कभी साक्षी की बातें, कभी समर्पण की बातें, कभी शरीर और मन के रहस्य के बारे में जब आप सुनते हैं, मगर स्थायी रूप से वो अनुभव नहीं होता है। वो अनुभव स्थायी रूप से होने के लिए उसी किस्म से कोई एक समझ या कोई एक बात आपको गहरे से उसको छूनी होगी। थोड़ी थोड़ी छूती थी, इसलिए थोड़ा थोड़ा अनुभव होता था। तो ऐसी कोई एक बात जो गहरे से छू ले और आपको पूरा ही बदल के रख दे, इस तरह की घटना घटेगी अगर आप इसी रास्ते पर हो और सोचते रहे हो तो। और मैं अपना अनुभव शेयर करता हूँ कि मुझे किस बात ने वो अनुभव दिलाया, तो आपको भी वो बात गहरे में ले जा सकती है। मित्रों, वो बात थी अचाह की बात। अचाह की बात यानी आप परमात्मा से मिलना चाहते हो तो आप ऐसे रहो अचाह होकर, है ना। आप कुछ भी मत चाहो। पहले मैं जितना भी अनुभव गहरा गहरा अनुभव होता था वो सभी में चाह होता था, है ना। तो इसीलिए दिक्कत हो रहा था। तो अचाह की बात क्या थी कि आप ऐसे बैठो और बेफिक्री बैठो, ऐसे बैठ लो एकदम फालतू की तरह बैठो और कुछ मत करो और कुछ भी मत चाहो, है ना, कुछ भी मत चाहो।
परमात्मा को भी मत चाहो, ज्ञान को भी मत चाहो। ये मत बोलो कि दुख क्यों है मेरे जीवन में, ये बोलना भी चाह है, क्योंकि चाह जब पैदा होता है तब हम परमात्मा से दूर हो जाते हैं, वर्तमान से हम दूर हो जाते हैं, क्योंकि चाह दूर ले जाती है, चाह वहाँ ले जाने वाली बात है, आपको यहीं रखने वाली बात है नहीं। चाह का क्या अर्थ है कि कोई चीज़ आपके अंदर कमी है तो उस चीज़ को पूर्ति करने के लिए आपको कुछ करना चाहिए और वो बात भविष्य से रिलेटेड होगी, तो इसलिए चाह आपको भविष्य में ले जाएगी और परमात्मा होगा वर्तमान में। परमात्मा पीछे खड़ा है सदा से और मिलने के लिए तैयार है। हम चाह के कारण भविष्य में चले जाते हैं और उससे मिलना नहीं हो जाता है। ये बात ऐसी होती जैसे कोई बगीचा में गया और सो गया और बगीचा में सौंदर्य तो प्रकट हो रहा है, हवाएं तो चल रही है, फूल तो खिल रहे हैं, चिड़िया तो गा रही है, मगर वो सोया हुआ है और बगीचा का आनंद तो तैयार है उससे मिलने के लिए, वो तो रत्ती भर इधर उधर नहीं गया। मगर जो आदमी सोया है वो कहाँ गया? वो चाह में खो गया। स्वप्न माने चाह। स्वप्न का क्या अर्थ होता है? आप कोई भी चीज़ चाहो उससे आपका स्वप्न खड़ा हो जाएगा। जैसे आप धन चाहो तो आप एक स्वप्न में चले जाएंगे कि धन अगर होगा तो मैं ये करूँगा, वो करूँगा, महल बनाऊँगा, कार खरीद करूँगा, तो ये सब स्वप्न आपके भीतर पैदा हो जाएगा। तो ये बातें, चाह की बातें आपको वर्तमान से इधर उधर ले जाती है, मगर परमात्मा होता है वर्तमान में, इसलिए हमको परमात्मा से मिलना नहीं होता है, हैं? हम मिलने के लिए रुकते ही नहीं, वो रुका ही हुआ है, हम रुकते नहीं, हम इधर उधर जाते हैं, चाह ले जाता है हमको इधर उधर। तो मैंने क्या किया, ये बात समझने के बाद ऐसे बैठ गया और अपने को बोल दिया मैं कुछ भी नहीं चाहूँगा, मैं ध्यान भी नहीं चाहूँगा, ज्ञान भी नहीं चाहूँगा, आनंद भी मुझे नहीं चाहिए, और मेरे पास दुख है तो इससे मैं छूटना भी नहीं चाहता, हैं? दुख क्यों है भी नहीं बोलता मैं, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, अगर हो भी ठीक नहीं भी ठीक। जैसे पहले पहले ध्यान के अभ्यास में करते थे, करता था मैं भी, कि माइंड के विचारों के भीतर ऑब्जर्व करो और अवेयरनेस पर ध्यान दो, ये प्रयास लगातार करता था। मगर उस वक्त ये ख्याल में आया कि आखिर ये करना भी चाह के कारण ही तो हो रहा है। माइंड का ऑब्जर्वेशन क्यों करते हैं? क्योंकि कुछ चाहिए, कुछ मुक्ति का अनुभव चाहिए और माइंड से बाहर आना है, इसीलिए हम माइंड का कंट्रोल करते हैं या ऑब्जर्वेशन करते हैं। तो ये तो चाह से किया हुआ कृत्य हो गया ना, तो इसलिए मैंने छोड़ दिया, विचार को भी कंट्रोल करना छोड़ दिया।
और ध्यान को अवेयरनेस पर ध्यान देना ये भी छोड़ दिया, अहंकार को भी छोड़ दिया, क्योंकि अहंकार को मिटाने के लिए कुछ प्रयास करेंगे तो वो भी चाह से ही करेंगे। आप अहंकार से क्यों छूटना चाहते हैं? क्योंकि आपके भीतर चाह है कि आपको मुक्ति का अनुभव हो, इसलिए आप अहंकार से छूटना चाहते हैं। अगर परमात्मा अहंकार से मिलता होगा तो हम अहंकार को छोड़ने के लिए राजी नहीं होते। तो इसलिए हमारा ये चाह गलत है। चाहे हम गलत चीज़ों को ही क्यों ना छोड़े वह सही चीज़ों को क्यों ना चाहे, वो चाह के कारण वो भी दुर्गंधित हो जाता। ध्यान को आप चाहोगे तो वो ध्यान भी दुर्गंधित हो जाएगा, क्योंकि चाह उसको दुर्गंधित कर देती है ना। चाह ही गलत है। चाह ये बोलती है कि आप जो हो जहाँ हो वहाँ बैठने के लिए राजी नहीं हो, तो आपको कुछ और आवश्यक है तो और के लिए और पाने के लिए आप कुछ करो, चाहे ध्यान करो चाहे पैसा कमाओ, कुछ न कुछ आप करो, है। तो चाह आपको करना लगाती है, आपको अपूर्ण सिद्ध करती है। चाह आपको अपूर्ण सिद्ध करती है, वर्तमान में रहने नहीं देती। और जहाँ परमात्मा से हमको मिलने की जगह है वर्तमान, तो वहाँ पर वो खड़ा खड़ा नहीं होने देती, फालतू बैठने नहीं देती, विश्राम में बैठने नहीं देती। चाहे बाहर काम करो चाहे भीतर भीतर काम करो, दो ही तरह के काम होते हैं। एक बाहर परिश्रम करने वाले लोग होते हैं और एक भीतर परिश्रम करने वाले लोग। भीतर परिश्रम करने वाले लोगों का क्या अर्थ है? जो माइंड को कंट्रोल कर रहा है, ऑब्जर्वेशन कर रहा है, साक्षी का ध्यान कर रहा है, ये वो ये सब बात कर रहा है। तो ये करना भी उसी किस्म का करना है जो बाहर चुनाव में दौड़ रहा है, लोगों के घर घर में जाकर भीख मांग रहा है कि मुझे वोट दे दो, और चुनाव में जीत रहा है और विजय जुलूस निकाल रहा है। उसका करना और ये करना एक ही बात है, क्योंकि दोनों में चाह है। वो बाहर नेता पद चाहता है इसलिए उस वो कार्य कर रहा है, आप मुक्ति चाहते हो इसलिए ये कार्य कर रहे हो। तो चाह ने बर्बाद कर दिया, और अच्छी अच्छी चीज़ों को चाहना भी गलत ही हो जाएगा। इसलिए ये बात समझ में आ गई कि चाहना नहीं है, दुख है तो दुख से मुक्त होना भी नहीं चाहना। अगर दुख है, हम बोलेंगे कि क्यों है, ये क्यों हुआ, ये बोलना एक चाह है, हम इसको हटाने का चाह है और आनंद को पाने का चाह है। चाह दो तरफ होता है, एक से हटना चाहता है, एक से जुड़ना चाहता है। तो फिर मैंने ऐसा बोल दिया कि दुख है शरीर में, मन में, तो उसको भी होने दो, ऐसा मत बोलो कि ये क्यों हुआ, मुझे कुछ चाह नहीं है, दुख हो तो हो, ना हो तो हो, ना हो, है। शरीर में दुख है तो फिर होने दो उसको, क्यों ऐसा बोलना कि नहीं होना चाहिए। दिमाग में विचार चल रहे हैं मन में, तो क्यों ऐसा बोलना कि नहीं चलना चाहिए। ये चाह है ना, ये तो वो विचार तो चल ही रहे हैं। तो कुछ भी नहीं करना, न माइंड कंट्रोल करने के लिए प्रयास करना, न सांस पर ध्यान देना। जैसे सांस पर ध्यान देते हैं ना हम ध्यान करने वाले, तो जिसको कुछ चाहिए वो सांस पर ध्यान देगा, जिसको कुछ चाहिए नहीं वो क्यों ध्यान देगा सांस पर। जैसे विपश्यना में आती जाती सांसों पर लोग ध्यान देते है ना, क्यों देते? क्योंकि कुछ अच्छा हो जाए, कुछ प्राप्त हो जाए, ध्यान का अनुभव हो जाए, तो ये चाह है। इस चाह से आप सांस का ध्यान कर रहे हो तो आपको कैसे होगा फिर। इसलिए बहुत सालों से विपश्यना करने वाले लोग दिखे गए जो मुझसे प्रश्न पूछते हैं कि अभी तक नहीं हुआ है ना। उनके आगे तो मैंने तो कुछ किया ही नहीं। जो विपश्यना करते हैं ना गहरा, बहुत दिन तक, बहुत कड़े अनुशासन नियम में, उन्होंने तो बहुत बड़ा श्रम किया है, तो उनके सामने मैंने तो कुछ किया ही नहीं, तो मैं तो एक निर्लज्ज हो जाऊंगा उनके सामने। मगर फिर भी वो बोलते हैं कि कुछ नहीं हुआ है, है ना। तो बात क्या है? बात ये है कि आप सांस पर इसलिए ध्यान दे रहे थे कि आपको कुछ चाहिए, चाह से कारण आप कर रहे थे। तो जिसको चाह नहीं है वो क्यों सांस पर ध्यान देगा, है ना। सांस पर ध्यान वही देगा जिसको ध्यान देने के बाद जो मिलेगा वो चाहिए। मुझे तो कुछ चाहिए नहीं भाई, क्यों मैं सांस पर ध्यान दूं? तो फिर सांस पर ध्यान देना भी छोड़ दिया, कुछ भी काम करना छोड़ दिया, ऐसे फालतू बैठ गया और वर्तमान में और जगा हुआ, और सोना भी नहीं है क्योंकि वो भी एक चाह है, है ना। जैसा है वैसा ही रहना, उससे बिल्कुल और कुछ मत होना। पीड़ा है तो उसको भी अचाह, उसके उसको भी अचाह कर देना। पीड़ा है तो बोल देना कि है तो है, न, न मैं इसको धपाना चाहूँगा, न मैं आनंद को लेना चाहूँगा, मैं मुझे कुछ मतलब है नहीं, मुझे कुछ चाहिए ही नहीं, है ना। ऐसी स्थिति में जब आप बैठ, जैसे बुद्ध बैठे थे ऐसी स्थिति में, आपको उनकी कहानी पता होगी।
बहुत प्रयास किया ध्यान ज्ञान पाने के लिए, राज दरबार त्याग दिया, फिर जंगल जंगल भटकने लगे, आश्रम आश्रम भटकने लगे, जहाँ जहाँ गुरु मिला वहाँ वहाँ जाते थे और जो जो वो करवाता वो सब करते थे। कोई बोलता है कि तपस्या करो, तपस्या कर देते, ध्यान करो बहुत दिन तक, उपवास रखो, उपवास रखते थे। फिर बाद में ऐसे हो गए थे, उपवास रखते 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 वो एकदम सूख गए थे, है ना, सूख कर हड्डी हड्डी हो गए। आप शरीर को ऐसे खाना नहीं डालो तो हड्डी हड्डी हो ही जाओगे भाई। और आप कुछ पाने के लिए कर रहे थे, आपको हो तो कैसे होगा? आप क्यों भूखे मर रहे थे? क्योंकि आपको ज्ञान चाहिए। ज्ञान प्राप्त करने के लिए भूखे बैठना है, ये आपने सुनी बात। अगर ये बात आपने सुनी कि ये खाने से आपको ध्यान होगा तो आप फिर खाने लगेंगे। तो आपका उद्देश्य परमात्मा पाने का है नहीं, आपको तो परमात्मा को जबरदस्ती लाना है नियम के कारण। तो कैसे वो मिलता है, उसी तरह चालाकी करके आप उसको पाना चाहते। तो बोलते हैं निरंजना नदी एक छोटी सी नदी, तो उस पर पार कर रहे थे तो वहीं पर लड़ गए। तो उनको लगा कि ये इतनी छोटी सी नदी भी मैं पार नहीं कर सकता हूँ, मेरा पैर डगमगा डगमगा गया तो मैं इतना ये भवसागर से कैसे पार होऊंगा, जीवन के इस दुख से, अंधकार से। तो कहते हैं वो आगे फिर उन्हें सब छोड़ दिया और खाना खाने लगे, भोजन करने लगे। और उनके पास तो चार पांच और साधु संत पीछे गए थे प्रभावित होकर, क्योंकि वो खाना ही न उपवास बैठते थे। तो और लोगों को भी ये व्यक्ति महान तपस्वी है लगा था, क्योंकि हमको ऐसा ही लगता है जो बहुत साल तक खाना नहीं खाता, नंगे घूमता है, विकृत वेशभूषा बना लेता है, जंगल चला जाता है, गुफा में बैठता है, हमको वो साधु लगता है। तो बुद्ध भी खाना नहीं खाते थे, उपवास में थे बहुत दिनों तक, तो इसलिए लोग प्रभावित हो गए, तो उनके पीछे चले थे। मगर बुद्ध ने जब खाना खा लिया एक वृक्ष के नीचे, किसी ग्रामीण युवती ने, महिला ने उनको वो भिक्षा में दी थी, तो वो खा लिया। तो वो तो भ्रष्ट हो गया बोलने लगे बुद्ध को, है ना, ये तो भ्रष्ट हो गया, ये तो अपना तपस्या ही इसने छोड़ दिया, तो ये इसके छोड़ दो इसको कहकर वो सब उनको छोड़ के चले गए। कहते हैं उस शाम को, उस रात को बुद्ध फिर ऐसे बैठे जैसे मैंने बोला, अच्छा होकर। उनने अब छोड़ दिया। पहले संसार की बात दिमाग में आती थी, तो फिर संन्यास की बात मन में आई तो खूब चले उस रास्ते पर, कुछ पाया नहीं, तो फिर वो छोड़ दिया उस संन्यास की बात भी, ये भी असंभव है बोल दिया और छोड़ दिया। और पहली बार ऐसे सोए जैसे एक बेफिक्री बेफिक्री आदमी सोता है, जिसको कुछ उद्देश्य है नहीं जीने का, कल हो ना हो इससे भी मतलब नहीं, कल उठ के मैं क्या करूँगा ये भी पता नहीं जिसका, ऐसे निढल्ले होकर जो सोते हैं ना, तो उसी ढंग से बुद्ध भी सो गए। तो क्या हो गया सो, ऐसे सोने के कारण कि परमात्मा से उनका मिलन हो गया। कहते हैं सुबह जब आकाश में तारे गिर रहे थे तब उनको अचानक से उस परमात्मा से मिलन हो गया। क्यों हो गया? क्योंकि परमात्मा तो खड़ा ही था वहाँ पर सदा से। बुद्ध चाह के कारण इधर उधर भटके थे, ये करने में वो करने में बिजी थे। आज उनने सभी छोड़ दिया और छोड़ने के कारण वो वर्तमान में आ गए। और वर्तमान में जो होता है परमात्मा होता ही है, तो उससे मिलन हो गया। तो बुद्ध का परमात्मा से मिलन बड़ी अलग बात है, है ना। वो उन्होंने सभी कुछ 25 साल तक जो कुछ भी किया, 6 साल तक जो कुछ भी उन्होंने किया ध्यान तपस्या, उससे नहीं मिला है उनको। उनको तो उस उस एक रात जो उन्होंने अचाह होकर वो सोए थे उसी रात उनको हुआ है, है ना। उससे पहले 6 साल तो, मगर वो 6 साल वो एक दिन लाने में वो छः साल ने सहयोग ही किया, क्योंकि उनको ये बात भी तभी समझ में आई कि कुछ करने से नहीं होगा, कर कर के थक गए थे, इसीलिए वो बात उनने छोड़ी। तो ये बात समझने के लिए भी थोड़ा परिश्रम आवश्यक होता है। तो तपस्या इस किस्म की होती है, तपस्या से होता नहीं है, है ना, मगर तपस्या से ये बात समझ में आती है कि तपस्या से कुछ होता नहीं, ये भी चाह है, इसको भी छोड़ देना है, तो अचाह होकर बैठना है। तो इस जगह पर जब आप आएंगे तब आपको क्या कहें, फिर आप जो भी आसपास ये देख पाओगे, है ना, अनुभव ही हो जाएगा आपको उस आसपास जो सदा से है उसका। आप काम में इधर उधर बिजी थे तो इस कारण आपको वो बात पता नहीं थी, मगर जब आप सब काम छोड़ के आ गए, जैसे छुट्टी हो गई है ना, दिन भर काम में होते हैं, कर्मचारी होते हैं ना, तो बिजी होते हैं, तो छुट्टी होने के बाद एकदम फ्री हो जाते हैं और जहाँ इच्छा हो वहाँ जा सकते हैं। तो जो अच्छा होगा वो ऐसा ही एक छुट्टी में होगा, है, छुट्टी में होगा। तो उसको फिर जो है उसको वो देख पाएगा, क्योंकि वो बिजी नहीं होगा ना कहीं पर। और जिस जो अचाह है उसके पास टाइम ही टाइम होगा फिर, क्यों कुछ करने को है ही नहीं तो फालतू हो गया, फिर बिजी हो गया <laughs> है। तो उस वक्त जो फैला हुआ विराट है तो उस वो उसको स्पर्श हो जाएगा, उसको वो देख जाएगा। मित्रों, इस तरह अगर आप बैठने की कला सीखते हैं अचाह होकर, तो कुछ गाइडेड मेडिटेशन मेरे पास है, वो आप ले सकते हैं। उसके लिए आप मुझे व्हाट्सएप पर बात करें, उसका नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।